आज हो गई है 15 मार्च की तारीख। आप देख रहे हैं cricket fatafat का 913वां एपिसोड और दिन भर की 10 बड़ी IPL ब्रेकिंग न्यूज आज फिर से आपकी स्क्रीन पर परोसेंगे। दोस्तों 31 खिलाड़ियों की लिस्ट घोषित हो गई है जो कि पूरा IPL सीजन नहीं खेलेंगे और सचमुच ये लिस्ट IPL फैंस को डराने वाली है। तो एंड तक वीडियो को देखिए दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और IPL की तमाम रिपोर्ट, न्यूज, फैक्ट्स, अपडेट्स हर रोज इसी तरह से अपनी स्क्रीन पर पाते रहने के लिए सब्सक्राइब का बटन नीचे है, फटाफट हिट कीजिए, बेल आइकन दबाइए। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की आज दिन भर की पहली बड़ी खबर के हवाले से। तो दिल्ली के फैंस के लिए अब तक की सबसे अच्छी रिपोर्ट है क्योंकि डेविड वार्नर फिट हो गए। डेविड वार्नर जो कि अनफिट चल रहे थे और इंडिया ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज के दौरान बाहर हुए थे, वो ओडीआई सीरीज से पहले फिट हो गए हैं। ऑस्ट्रेलिया के हेड कोच ने कंफर्म किया है कि वो तीनों ओडीआई मैचेस खेलने वाले हैं। मतलब यहां से साफ है कि उनकी अनअवेलेबिलिटी दिल्ली के लिए नहीं होगी और दिल्ली कैपिटल्स के फुल टाइम कैप्टन भी वही रहने वाले हैं। तो ये दिल्ली के फैंस के लिए बहुत अच्छी रिपोर्ट है और मैं तो ये कहूंगा कि IPL के लिए अच्छी रिपोर्ट है क्योंकि वार्नर का IPL में होना IPL की वैल्यू को बढ़ाता है। अगर आप मेरी बात से सहमत है तो लाइक कीजिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं दिन भर की दूसरी बड़ी रिपोर्ट की। तो ये खबर बहुत अच्छी है। कल हमने आपको बताया था कि किस तरह से न्यूजीलैंड के सारे खिलाड़ी पूरे IPL के मैचेस खेलेंगे इर्रिस्पेक्टिव ऑफ श्रीलंका सीरीज, और अब उस खबर पर मोहर लग गई है क्योंकि Kane Williamson, David Conway, Tim Southee और मिचेल सेंटनर को 20 तारीख को एनओसी मिल जाएगी। तो वही फिन एलन, लॉकी फर्ग्यूसन और ग्लेन फिलिप्स को 25 तारीख को एनओसी मिल जाएगी। मतलब 31 तारीख को पहला मैच है और आप बोल सकते हैं कि 27 तारीख तक सारे कीवी प्लेयर्स IPL में खेलने के लिए उपलब्ध हो जाएंगे, पहुंच जाएंगे। ये अब तक की सबसे अच्छी खबर है क्योंकि न्यूजीलैंड के बड़ी संख्या में प्लेयर इस साल का IPL खेल रहे थे और अगर इनमें से कोई भी मिस करता तो IPL को बड़ा झटका लगता, लेकिन झटका तो लगा है, 31 खिलाड़ी नहीं खेल रहे हैं। लिस्ट आगे बताएंगे, देखते रहिए वीडियो का एंड तक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तीसरी बड़ी रिपोर्ट की यहां से बात करते हैं तो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भारत है और इसकी प्रिपरेशन के लिए बीसीसीआई ने एक नया स्पेशल प्लान तैयार कर लिया है। दरअसल दोस्तों वो टीमें जो कि IPL से जल्दी एलिमिनेट हो जाएगी, मतलब 20 तारीख तक जिन टीमों के मैचेस खत्म हो जाएंगे और वो टीमें जो कि प्लेऑफ में नहीं पहुंचेंगी उनके सारे इंडियन प्लेयर्स WTC में जो खेलने वाले हैं उन्हें यूके भेजने की तैयारी में बीसीसीआई है। मतलब बहुत सारे इंडियन प्लेयर्स लगभग 22 तारीख को, 22 मई को यूके चले जाएंगे WTC की प्रिपरेशन के लिए। दरअसल राहुल द्रविड़ का और बीसीसीआई का फोकस है कि भारत WTC में इस बार फिर फाइनल में पहुंचा और अच्छा प्रदर्शन करे और मुझे ऐसा लगता है कि भारत जीतेगा। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ऐसे बात करते हैं दिन भर की चौथी बड़ी रिपोर्ट की। तो ये खबर आ रही है ग्लेन मैक्सवेल और rcb के फैंस के लिए बहुत अच्छी खबर है क्योंकि Will Jacks चोटिल हुए थे जो कि ग्लेन मैक्सवेल का बैकअप थे rcb की टीम में, लेकिन ग्लेन मैक्सवेल खुद फिट हो गए हैं। तो Will Jacks की अब rcb को उतनी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अहमदाबाद के Narendra Modi international cricket stadium में ओडीआई सीरीज के लिए ग्लेन मैक्सवेल प्रैक्टिस करते हुए नजर आए हैं और ऑस्ट्रेलिया के सोर्सेज भी ये बता रहे हैं कि वो ओडीआई सीरीज के लिए 100% फिट है। यहां से ये कंफर्म होता है कि ग्लेन मैक्सवेल भी पूरा IPL सीजन खेलने वाले हैं। अब ऐसा ना हो कि ओडीआई सीरीज में कुछ और इंजरी लग जाए, लेकिन अभी की स्थिति में तो वार्नर के बाद ग्लेन मैक्सवेल दूसरी खुशखबरी है जो कि IPL फैंस के लिए और rcb के लिए स्पेशली ये लेकर आई है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं दिन भर की पांचवी बड़ी रिपोर्ट की। तो ये खबर आ रही है दिल्ली कैपिटल्स के कोच रिकी पॉन्टिंग के हवाले से, क्योंकि दिल्ली कैपिटल्स की प्रिपरेशन को लेकर रिकी पॉन्टिंग ने बड़ी बात और बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा, Axar Patel will be the most awaited man to watch out for in Delhi Capitals. मतलब सबकी निगाहें अक्षर पटेल पर होनी चाहिए क्योंकि पॉन्टिंग के हिसाब से इस बार पूरा दारोमदार अक्षर पटेल के ऊपर रहने वाला है। रिकी पॉन्टिंग ने अक्षर पटेल की बल्लेबाजी की भी तारीफ की और उन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली का फोकस है कि अक्षर पटेल को एक प्रॉपर बैट्समैन के रूप में अपॉइंट किया जाए इस साल। अब देखते हैं दोस्तों क्या होता है, क्योंकि यह बात तो स्पष्ट है कि अगर अक्षर पटेल का बैटिंग फॉर्म होता है तो दिल्ली को जो डेप्थ चाहिए बल्लेबाजी में वो मिल जाएगी और दिल्ली शायद बहुत स्ट्रांग होकर दिख सकती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं दिन भर की छठवीं बड़ी खबर की। तो 31 ऐसे खिलाड़ी हैं जो IPL के पूरे या आधे मैचेस नहीं खेल पाएंगे। इनमें से दोस्तों 20 ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि अपने अपने देशों की नेशनल ड्यूटी मतलब बायलैटरल सीरीज के कारण IPL के कुछ मैचेस मिस करेंगे। तो वही 11 ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि इस समय इंजर्ड हैं, अनफिट हैं और इन 11 में से कई प्लेयर्स तो पूरा सीजन नहीं खेलने वाले हैं। तो पूरी लिस्ट घोषित हो चुकी है, तैयार हो चुकी है। वीडियो को एंड तक देखते रहिए क्योंकि एक एक खिलाड़ी का अब मैं नाम बताने वाला हूं। आगे बढ़ते हैं सातवीं बड़ी खबर में। सबसे पहले देख लेते हैं 11 अनफिट और इंजर्ड प्लेयर्स की लिस्ट। तो दोस्तों इस लिस्ट में जो सबसे बड़ा नाम है वो जसप्रीत बुमराह है जो कि बाहर हो चुके हैं। जाय रिचर्डसन दूसरा नाम है जो भी बाहर हो चुके हैं। ऋषभ पंत तीसरा नाम है जो कि बाहर हो चुके हैं। उसके अलावा Sarfaraz Khan, Anrich Nortje, Ben Stokes, Kyle Jamieson जो बाहर हो चुके हैं, जॉनी बेस्टो का बाहर होना तय है। उसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा बाहर हो चुके हैं, वो भी इस लिस्ट में है। श्रेयस अय्यर रिसेंटली चोटिल हुए, बाहर होने के फुल चांसेस, और जोशुआ लिटिल। ये वो 11 खिलाड़ी हैं दोस्तों जो कि इस समय चोटिल हैं। इनमें से बहुत सारे प्लेयर्स का इस समय IPL के शुरुआती मैचों से बाहर होना पक्का है। तो वही इनमें से 4-5 ऐसे खिलाड़ी भी हैं जिनके नाम मैंने आपको बताए जो कि पूरा सीजन नहीं खेलेंगे, बाहर हो चुके हैं। और ये सातवीं बड़ी खबर कई टीमों को बहुत ज्यादा नुकसान दे रही है। इस खबर को देखने के बाद बताइएगा जरूर कि कौन सी टीम सबसे ज्यादा नुकसान में है, किसके ज्यादा प्लेयर्स इंजर्ड है। क्योंकि आगे बढ़ते हैं आठवीं बड़ी खबर में आप देखते हैं 20 ऐसे खिलाड़ियों के नाम जो कि भैया अपनी नेशनल ड्यूटीज के कारण नहीं आने वाले हैं शुरुआती मैचेस में। तो Kagiso Rabada, Quinton de Kock, David Miller, Dewald Brevis, Anrich Nortje, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Marco Jansen, Lungi Ngidi और टी स्टब्स, ये वो प्लेयर्स हैं साउथ अफ्रीकी प्लेयर्स हैं जो कि नेदरलैंड सीरीज के कारण रिपोर्टेडली हो सकता है कि 3 तारीख के बाद, 3 अप्रैल के बाद IPL में आए। उसके अलावा हसरंगा, तीक्षणा, पातिराना और राजपक्षा, वो प्लेयर्स हैं दोस्तों जो न्यूजीलैंड और श्रीलंका सीरीज के कारण हो सकता है लगभग 8 तारीख के बाद IPL को ज्वाइन करें। तो वही Stokes, Bairstow, Livingstone, Buttler, Moeen Ali और कुर्रन, ये वो खिलाड़ी हैं जो IPL के आखिरी कुछ मैचेस में आपको खेलते हुए नजर ना आए, क्योंकि इंग्लैंड की टीम को एशेस और आयरलैंड सीरीज के लिए प्रिपरेशन करनी है। तो ये वो 20 खिलाड़ी हैं दोस्तों जो कि नेशनल ड्यूटीज के कारण कुछ IPL मैचेस को मिस करेंगे, जिसमें से बहुत सारे प्लेयर्स 3-3, 2-2 या 1-1 अपने अपने IPL मैचों को मिस करेंगे। And this is also a huge thing for the IPL teams, क्योंकि 1-1, 2-2 मैच बहुत बड़ा अंतर पैदा करते हैं और कई टीमें ऐसे हैं जिनके 3-3 प्लेइंग 11 में खेलने वाले विदेशी प्लेयर्स मिस कर रहे हैं। एंड मेरे हिसाब से बीसीसीआई को इस पर एक्शन लेना चाहिए। तो ये तो पूरी लिस्ट हमने आपको 31 खिलाड़ियों की बता दी। कमेंट बॉक्स में बताना किसको ज्यादा नुकसान हो रहा है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, 10वीं बड़ी रिपोर्ट के यहाँ से बात करते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ओडीआई सीरीज में स्टीव स्मिथ कप्तानी करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया की टीम की, और ये बहुत बड़ा सेटबैक हम ये बोल सकते हैं ऑस्ट्रेलिया में उन लोगों के लिए है जो लगातार स्टीव स्मिथ के खिलाफ थे सैंडगेट कांड के बाद। तो जाहिर है स्टीव स्मिथ फिर से वापसी कर रहे हैं कप्तान के रूप में, और शायद हो सकता है कि आने वाले एक साल के अंदर में आप स्मिथ को ऑस्ट्रेलिया का फुल टाइम कैप्टन फिर से देख सकें, क्योंकि शायद उसकी शुरुआत ही ओडीआई सीरीज से ये लोग कर रहे हैं, टेस्ट में भी की थी। यदि भैया दिन भर की 10 बड़ी खबरें कमेंट बॉक्स में बताना जरूर, कौन सी खबर आपको अच्छी लगी, कौन सी नहीं और क्यों। यूट्यूब में कमेंट बॉक्स आपके लिए दिया है तो आपकी राय अहम है, कमेंट बॉक्स में लिखिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने हर IPL और cricket फैन के साथ, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन नीचे फटाफट हिट करके बेल आइकन दबाइए।